Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे चलो साथ में एक गाना गुनगुनाते हैं। वो खाना बनाते वक्त पुराने गाने गुनगुनाती है। माँ ने बच्चे को सुलाने के लिए एक लोरी गुनगुनाई। मुझे गाड़ी चलाते वक्त गाने गुनगुनाना पसंद है। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम बोलते हैं गाना गुनगुनाना या गीत गुनगुनाना, इनको english में बोलने के लिए hum a song इसका यूज़ किया जाता है, जिसका मतलब होता है गीत या गाना गुनगुनाना। चलिए सबसे पहले हम इसका रूल समझते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट के बाद अगर हेल्पिंग वर्ब है तो वो आती है जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग होगी, जैसे कि is, am, are, was, were, will, do, does, has, have. Helping verb के बाद hum a song आता है। इसके बाद अगर वर्ब है तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है। इसके बाद ऑब्जेक्ट आता है और लास्ट में अदर वर्ड्स अगर बचते हैं तो। इसमें जो ये हम है ये मेन वर्ब की तरह यूज़ होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि हम्स, हमिंग, हम्ड। चलिए अब इस पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जिससे इसका मतलब पूरी तरह से क्लियर हो जाए। वो अपने कमरे की सफाई करते हुए एक गाना गुनगुना रही है। She is humming a song while cleaning her room. She is humming a song while cleaning her room. इस सेंटेंस में देखिए रूल के अकॉर्डिंग हमने स्टार्टिंग की है सब्जेक्ट से जो कि है she. Subject के बाद हेल्पिंग वर्ब आ गई है जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग है is. Helping verb के बाद हमिंग a song आया है। इसके बाद वाइल क्लीनिंग आया है। क्लीनिंग इस सेंटेंस में वर्ब की आईएनजी फॉर्म है और वाइल का मतलब है के दौरान। वाइल क्लीनिंग यहाँ पर सफाई करते हुए की english ट्रांसलेशन है। वर्ब की आईएनजी फॉर्म के बाद हर रूम आया है। रूम इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है और हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया है। इसमें जो ये हमिंग है ये as a main verb use हो रहा है, जो कि हमने सब्जेक्ट और टेंस को देखते हुए लगाया है क्योंकि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है। चलो साथ में एक गाना गुनगुनाते हैं। Let's hum a song together. Let's hum a song together. वो खाना बनाते वक्त पुराने गाने गुनगुनाती है। She hums old songs while cooking. She hums old songs while cooking. मुझे गाड़ी चलाते वक्त गाने गुनगुनाना पसंद है। I like to hum songs while driving. I like to hum songs while driving. तुम क्या गुनगुना रहे हो? What are you humming? What are you humming? वो कौन सा गाना गुनगुना रहा था? What song was he humming? What song was he humming? माँ ने बच्चे को सुलाने के लिए एक लोरी गुनगुनाई। Mother hummed a lullaby to put the baby to sleep.
Mother hummed a lullaby to put the baby to sleep. बच्चों को सुनाने वाली लोरी को english में ललबाई कहा जाता है। मुझे इस गाने के बोल नहीं पता, फिर भी मैं इसकी धुन गुनगुनाती हूँ। I don't know the lyrics of this song, still I hum its melody. I don't know the lyrics of this song, still I hum its melody. Melody का मतलब होता है किसी गाने की धुन या राग। अब एक सेंटेंस आपके लिए, तुम हमेशा इस गाने को गुनगुनाते हो। इसको हम english में कैसे बनाएंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।